Good morning friends, welcome to teaching guru तो आजवाले topic में हम बात करेंगे Operation of drilling machine यानि कि drilling machine पे हम क्या-क्य operation कर सकते हैं इससे जो previous video है उसमें हमने types of drilling machine के बारे में पढ़ा है कि कितनी तरह की drilling machine हमारे पास होती है तो इस वाले में हम बात करेंगे आजवाली वीडियो में कि Operation कौन-कौन से हम drilling machine के उपर कर सकते हैं जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है drilling कर सकते हैं, reaming कर सकते हैं boring, counter-boring, counter-shaking, spot-facing और taping तो एक-एक करके हम इन सभी के बारे में पढ़ेंगे with the help of diagram कि यह कैसे किये जाते हैं तो first वाला जैसे कि हमारा drilling drilling दिलिंग एक main operation है, drilling machine पर drilling तो होती है यह सबसे main operation है, इसके operation of producing a circular hole ăक revolving tool होता है जिसको hmm drill बोलते हैं उसको हम ड्रिलिंग बोलते हैं, उसके बाद जाता है हमारा बोरिंग, बोरिंग में क्या होता है, जो भी हमने अल्रेडी ड्रिल अभी होल किया है, ड्रिल किया है, उसको इनलार्ज करने के लिए, उसका साइज बड़ा करने के लिए, उसकी बैटर फिनिश देने के लिए हम ब काउंटर सिंकिंग में क्या हो रहा है सिर्फ हमने मतलब कुछ पोशन था कि उसका जो होल है वो इनलार्ज किया है हमने जैसे कि हमने जो एंड है उसको इनलार्ज कर दिया और उससे कि हमने कौनिकल शेप बन गई थोड़ी से डिस्टेंस तक यानि कि पूरा जहां पर डिल किय पूरा का पूरा नहीं हमने इसको इनलार्ज करना सिर्फ कुछ पोशन इसका इनलार्ज करना जैसे कि एंड हो गए उसके एंड से हमने इसको इनलार्ज कर दिया और उसकी कौनिकल शेप बन गई फोरा शोट डिस्टेंस उसके बाद आता हमारा रीमिंग रीमिंग क्या है ओ के ओपर रीमिंग करनी पड़ती है रीमिंग में क्या होता है multiple tooth cutler multiple tooth cutter होता है रीमिंग का रीमिंग cutter जिसको हम बोलते हैं तो इसके अंदर hole के अंदर से surface finish है accurate size की उसके finish को surface देता है surface finish देता है उसके बाद आता है हमारा counterboring counter boring क्या होता है यह भी enlarging करता है एक limited portion of hole is called the counter boring जैसे कि आपको diagram में दिख रहा है कि यह हमने पहले hole किया हुए नीचे वाला और उसके उपर हम counter boring कर रहें counter boring जैसे कि हमने सिर्फ इस जगा इतनी इतनी जगा भी हम इसका जो hole है उसका size बड़ा कर रहे है बाकी नीचे हमारा size है वो same है जैसे कि हम इस में अगर nut इस hole के अंदर आगर nut डालेंगे तो nut वाला जो उपर hexagon होता है वो उपर है जाएगा और nut है वो अंदर चला जाएगा तो यह counter boring है उसके बाद आता है tapping tapping में कहाता है operation done by performing internal thread किसी भी हमने hole में अगर internal thread कट करने है तो हम tapping का करते हैं tapping की मदद से हम किसी भी hole के अंदर thread जो है thread कट सकते हैं जिससे कि हम अगर हमने इसमें nut डालना है तो वो nut असानी से इसके अंदर fix हो जाए तो फिर उसके लिए हम tapping करते हैं तो यह थे हमारे 6 operation कि हम with the help of drilling machine से different type of operation है वो perform कर सकते हैं thank you video देखने के लिए